सुप्रभातम बच्चों, आज हम सातवीं कक्षा के Part -28 को करेंगे, जिसमें हमारा Page no. 44 और 45 होगा। तो इसमें बच्चों हमारा अभ्यास होगा और अभ्यास में हमारे कारक होंगे। पहले प्रश्न में तो मेरे साथ बोलेंगे सभी, अधोलिखितेषु वाक्येषु स्थूलपदेषु प्रयुक्तां विभक्तिं कारकं च लिखन्तु। ठीक है, तो यहाँ पर क्या आएगा, पहला है बालकाः कंदुकेन क्रीडन्ति। ठीक है, पहले हमने विभक्ति लिखनी है और फिर हमने कारक का नाम लिखना है। और किन का लिखना है, जैसे यहाँ पर डार्क है कंदुकेन, ग्रामात, पठनाय, पर्वतेषु। ठीक है बच्चों, फिर आ गया रामस्य, भो छात्रा, भक्तः और संस्कृतम। ठीक है, इनका हमने क्या करना है, विभक्ति और कारक को लिखना है। तो बच्चों पहला है बालकाः कंदुकेन क्रीडन्ति, जो कंदुकेन में है यहाँ पे, तो आपने लिखनी है तृतीया विभक्ति करण कारक। पहले में क्या लिखना है, तृतीया विभक्ति करण कारक। फिर दूसरे में बच्चों ग्रामात, दूसरे का क्या लिखना आप लोगों ने, पंचमी विभक्ति अपादान कारक। ठीक है, फिर पठनाय में लिखना आप लोगों ने चतुर्थी विभक्ति संप्रदान कारक थर्ड में। फिर फोर्थ में लिखना आपने पर्वतेषु सप्तमी विभक्ति अधिकरण कारक। कौन से, सप्तमी विभक्ति अधिकरण कारक। ठीक है बच्चों, अब हम यहाँ पे करेंगे फिफ्थ को, फिफ्थ को करेंगे हम, फिफ्थ में आएगा षष्ठी विभक्ति संबंध कारक। फिर ये सिक्स है हमारा भो छात्राः संबोधन कारक। ठीक है, संबोधन विभक्ति और कारक भी क्या है, संबोधन। फिर ये भक्ताः नमन्ति, फिर भक्ताः है, भक्ता में प्रथमा विभक्ति होगी आपकी और कर्ता कारक हो गया। फिर सर्वे संस्कृतम पठेयु, संस्कृतम में द्वितीय विभक्ति है, कर्म को कारक हो गया। ठीक है, एक बार फिर से देख लीजिएगा और यहाँ पे भी देख लीजिएगा। ठीक है बच्चों, अब हम प्रश्न नंबर 2 को जानेंगे। उचित विभक्ति प्रयोगै रिक्त स्थानानि पूरयन्तु। ठीक है, अब हमने इसमें उचित विभक्तियों को रिक्त स्थानों में हमने भरना है। ठीक है, कि पहले में क्या आएगा, ठीक है, दूसरे में क्या आएगा, तो यहाँ पे टिक कर लेना है आपने पहले, फिर इसको यहाँ पर भरना है। देख लीजिएगा, पहले में आपने बाला को टिक कर लीजिएगा, फिर दूसरे में भोजनेन को, थर्ड को खलस्य, फोर्थ में हे श्याम को टिक कर लीजिएगा, फिफ्थ में मनोरंजनाय को टिक कर लीजिएगा, सिक्स में आपने उद्यान को टिक कर लेना है, एट्थ में आपने अध्यापकम को और लास्ट में आपने नगरात को टिक कर लेना है। ठीक है, तो बालक को आपने यहाँ पर भरना है, भोजनेन को आपने यहाँ पर भरना है, खलस्य को आपने यहाँ पर भरना है, हे श्याम को आपने यहाँ पर भरना है, फिर मनोरंजनाय को आपने यहाँ भरना है, उद्याने को आपने यहाँ पर भरना है, अध्यापकम को आपने यहाँ भरना है और नगरात को आपने यहाँ पर भरना है। ठीक है बच्चों, तो इसको आप लोग सभी जो हमने यहाँ पर टिक किया हुआ है इसको आप लोग क्रम से यहाँ पे भर लेंगे। जो जो यहाँ हमने सही के निशान लगाए हुए, पहले में जैसे बालाहा, ठीक है, भोजनेन, खलस्य, हे श्याम को, मनोरंजनाय को, उद्याने को, अध्यापकम को और नगरात को। तो आज की वीडियो में बच्चों हम इतना ही करेंगे। शेष जो हमारा होगा उसको हम अगली वीडियो में करेंगे। तब तक के लिए धन्यवाद।